Mithapur metro station के सामने खुलेगा सुविधा केंद्र और मिलेंगी कई सेवाएं। मीठापुर पुराना बस स्टैंड के पास प्रस्तावित मेट्रो रेल स्टेशन के निकट आधुनिक नगरीय सेवाओं से लैस नागरिक सुविधा केंद्र का निर्माण होगा। सात दशमलव उनचास करोड़ की लागत से बनने वाले इस भवन में डाकघर, बैंक, एटीएम के अलावा नगर निगम से संबंधित सभी सेवाएं मिलेंगी। यहां ब्यूटी पार्लर और सैलून के साथ दीदी की रसोई का स्वाद भी चख सकेंगे। नगर विकास एवं आवास सह योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव ने नागरिक सेवाओं के लिए मीठापुर में प्रस्तावित मेट्रो स्टेशन के निकट 2430 वर्ग मीटर क्षेत्र में भूतल प्लस दो माले भवन निर्माण के लिए सात करोड़ उनचास लाख चौहत्तर हजार रुपए आवंटित कर दिया है। भवन में भूतल पर डाकघर, विभिन्न बैंकों और एटीएम के अलावा नगर निगम से संबंधित सभी सेवाएं मिलेंगी। वहीं प्रथम तल पर सैलून, ब्यूटी पार्लर और एक सुविधा स्टोर होगा। दूसरे तल पर दीदी की रसोई बनेगी। यहाँ यात्रियों के साथ स्थानीय संस्थानों और लोगों को खान पान की सुविधा मिलेगी। साथ ही बता दें कि मीठापुर पुराना बस स्टैंड को हटाकर वहां चाणक्य विधि विश्वविद्यालय, निफ्ट, आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय सहित अन्य शिक्षण संस्थानों के विद्यार्थियों की सुविधा का विशेष ख्याल रखा गया है। सरकारी स्तर पर नागरिक सेवा केंद्र में सेंटर में दैनिक उपयोग की स्टेशनरी, घर और छात्रावासों में दैनिक जरूरत की सामग्री का खुदरा बिक्री केंद्र होगा। अपने घर, कार्यालय और शिक्षण संस्थान के लिए जरूरत की चीजें सुविधा स्टोर से ले सकते हैं। दवा का भी काउंटर होगा। नगर निगम का होल्डिंग टैक्स, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र के साथ नगरीय सेवा से संबंधित शिकायत दर्ज करा सकते हैं। वहीं इस पर कार्यपालक अभियंता ने कहा कि योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव बीते जुलाई निरीक्षण के दौरान कार्य योजना तैयार करने का निर्देश दिया था। योजना का डिजाइन मंजूरी के बाद निविदा प्रकाशित कर दी गई है। एक बार फिर से बता दें कि मीठापुर पुराना बस स्टैंड के पास प्रस्तावित मेट्रो रेल स्टेशन के निकट आधुनिक नगरीय सेवाओं से लैस नागरिक सुविधा केंद्र का निर्माण होगा। सात दशमलव उनचास करोड़ की लागत से बनने वाले इस भवन में डाकघर, बैंक, एटीएम के अलावा नगर निगम से संबंधित सभी सेवाएं मिलेंगी। यहाँ ब्यूटी पार्लर और सैलून के साथ दीदी की रसोई का स्वाद भी चख सकेंगे। नगर विकास एवं आवास सह योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव ने नागरिक सेवाओं के लिए मीठापुर में प्रस्तावित मेट्रो स्टेशन के निकट 2430 वर्ग मीटर क्षेत्र में भूतल प्लस दो माले भवन निर्माण के लिए सात करोड़ उनचास लाख चौहत्तर हजार रुपए आवंटित कर दिया गया है।